सो गुड मॉर्निंग दोस्तों, myself Arvind Chaudhary and today is six December 2020 यानी कि 2022 खत्म होने वाला है और आज हम बात करेंगे septoplasty के बारे में और इसके बारे में बात हम क्यों करेंगे चलिए आपको बताते हैं। और before starting this video I would like to clear I am not a doctor और any kind of medical official. Just मेरे साथ ये सर्जरी होने वाली है, इसलिए मेरा जो experience है ये आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, just for the knowledge and information purpose. Septoplasty एक सर्जरी होती है और इस सर्जरी के बारे में हम बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आज 6 दिसंबर या 7 दिसंबर को ये सर्जरी मेरी होनी है। तो मेरा जो experience है और इस सर्जरी को होने से पहले मैंने गूगल और यूट्यूब से जो इन्फॉर्मेशन जानकारी जो मैंने प्राप्त की है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सो बेसिकली होता क्या है, हमारे दो नेसल्स होते हैं जिनसे हम सांस लेते हैं। इनके बीच में अपने नाक के सपोर्ट के लिए एक हड्डी होती है, तो उस हड्डी को हम बोलते हैं septum. तो कई लोगों को क्या होता है, वो हड्डी सीधी होती है, कई लोगों के टेढ़ी होती है। अब 60 टू 70 परसेंट लोगों की वो हड्डी टेढ़ी होने के बावजूद भी उनको कोई दिक्कत नहीं होती, उनका काम चलता रहता है। लेकिन होता क्या है, कुछ लोगों में जब वो हड्डी लेफ्ट या राइट साइड में ज़्यादा बढ़ जाती है तो उनका एयरवेज ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है, यानी कि जो सांस लेने का जो मार्ग है उसमें बाधा आ जाती है और जो एयर और ऑक्सीजन का फ्लो है वो प्रॉपर नहीं हो पाता। तो जब मैंने अपने ईएनटी स्पेशलिस्ट को दिखाया तो उन्होंने भी मुझे सेम बताई। मुझे सांस लेने में इतनी दिक्कत नहीं थी, लेकिन मुझे दिक्कत ये थी कि सर्दियों में पूरी सर्दियाँ जुकाम रहना, नाक से पानी आना और बार बार जुकाम लगना। तो डॉक्टर ने बताया कि आपको एलर्जी है और उसके बाद में उन्होंने बताया कि आप एलर्जी की जो भी दवा यानी कि स्प्रे या फिर स्टीम लेते हैं वो अंदर तक नहीं जाती है और आपकी लेफ्ट साइड में वो जो septum हड्डी है वो भी थोड़ी सी बड़ी हुई है। तो उन्होंने मुझे बताया कि इसका इलाज ये है कि आपकी एक छोटी सी सर्जरी की जाएगी जिसमें जो एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ पार्ट है उसको काट दिया जाएगा। और बेसिकली इस सर्जरी में होता यही है कि हमें एनेस्थेटिया का एक डोज दिया जाता है। उस डोज को देने से पहले हमें पूछ लिया जाता है कि हम स्मोकर या ड्रिंकर तो नहीं है, जिससे ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब भी कोई एनेस्थेटिया दी जाती है तो ये पता किया जाता है कि जिस बंदे को ये डोज दी जा रही है वो अगर नशा करता है या किसी भी प्रकार की स्मोकिंग करता है तो उसके हिसाब से उसकी डोज डिसाइड करते हैं। यानी कि जो नशा करता है उनको एनेस्थेटिया का इफेक्ट कम होता है, इसलिए उनको ज़्यादा डोज दी जाती है। उसके बाद एक एनेस्थेटिया का डोज देने के बाद चीरा लगाकर जो एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ पार्ट उसको बाहर निकाल देते हैं। और सर्जरी से पहले हमें यह भी सलाह दी जाती है कि दस से बारह घंटे हमें कुछ नहीं खाना और खाली पेट रहना है। उसका रीज़न ये है कि जब एनेस्थेटिया दी जाती है तो उसका कोई इफेक्ट आराम से अपने ऊपर हो जाए, हम आसानी से बेहोश या वो पार्ट सुन हो जाए जिसका वो डॉक्टर ऑपरेट करने वाले हैं। और उसका एक रीज़न ये भी है कि सर्जरी के दौरान कुछ गड़बड़ हो जिससे उल्टी वगैरह भी पेशेंट को ना आए और सर्जरी में कोई बाधा ना हो, इसलिए हमें खाली पेट रहने की सलाह दी जाती है। अब आफ्टर सर्जरी मेरा क्या experience होता है, डॉक्टर मुझे क्या सलाह देता है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। बाकी मैंने जो जानकारी प्राप्त की उससे यही पता चला कि एक दिन का ही प्रोसेस है, एक दिन हमें हॉस्पिटलाइज होना पड़ेगा, एक घंटे की ये सर्जरी होती है और उसके एक दो दिन बाद हम वापस अपनी नॉर्मल रूटीन में आ सकते हैं। बाकी बाद का experience आपको बाद में बताता हूँ, तब तक के लिए टाटा।
Hello guys, I am back after surgery. पिछले वीडियो में मैंने बात की थी septoplasty के बारे में और अब मैं उसका पोस्ट experience आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम हॉस्पिटल गए, उसके बाद एक दिन में पहले एडमिट हो गया था, उसके दूसरे दिन 7 दिसंबर को मेरी सर्जरी होनी थी। और सर्जरी में सबसे पहले मुझे जो ओटी होता है ऑपरेशन थिएटर उसमें ले जाया गया। उसके बाद में लोकल एनेस्थेटिया दिया गया। लोकल एनेस्थेटिया बोले तो जिस पार्ट पे डॉक्टर सर्जरी करने वाले हैं उसको सुन किया जाता है, और एक जनरल एनेस्थेटिया होता है जिसमें कि पूरी बॉडी को सुन किया जाता है, उसके बाद डॉक्टर लोग ऑपरेट करते हैं। ये बड़े ऑपरेशन में होता है। और उसके बाद एनेस्थेटिया देने के बाद जब वो एनेस्थेटिया वाली इंजेक्शन हमारे अंदर डालते हैं तो थोड़ा दर्द होता है, लेकिन उसके बाद जो ये पार्ट अपना पूरा जहाँ पे वो सर्जरी करने वाले हैं वो न्यूट्रलाइज हो जाता है, मतलब सुन हो जाता है। उसके बाद कुछ पता नहीं चलता हमको। लेकिन जब डॉक्टर ऑपरेशन करता है, हड्डी को काटता है या स्टिच करता है काटने के बाद में, तो हमें फील होता है बिल्कुल वैसे ही जैसे कि when we cut our nail और हेयर्स, यानी कि जब हम अपने बाल और नाखून हम काटते हैं, then we realise that we are doing something but we didn't feel the pain, like that only. हमें पता चलता है कि हमारे नाखून या बाल काटे जा रहे हैं लेकिन दर्द नहीं होता। वैसा ही हो रहा था। डॉक्टर बीच बीच में पूछ भी रहा था कि अरविंद are you okay, मैं बोला yes sir I am okay. तो इस तरह से ये सर्जरी हुई। उसके बाद एक दिन मुझे एडमिट रखा गया। हालत हमारी कुछ इस तरह की हो गई थी और यही experience था। बाद में डॉक्टर ने कहा कि वही कि सेम प्रेशर के साथ हमको इसको साफ नहीं करना है, नाक के अंदर हमें पानी नहीं जाए इस तरह से। और एक सबसे बड़ी बात कि जिस दिन ऑपरेशन होता है उसके अगले दिन तक हमें पट्टी बांध के रखनी पड़ती है नाक के अंदर। बहुत सारा कॉटन हमारे नाक में भर दिया जाता है, उसके बाद पट्टी करते हैं। तो वो एक रात और एक दिन निकालना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि उसमें हमें मुंह से सांस लेना पड़ता है। और आप ट्राई करके देखना, एक घंटे की आप नाक बंद करके मुंह से सांस लो, आपको पता चल जाएगा कि उसमें दिक्कत क्या होती है। एकदम मुंह पूरा गला सूख जाता है, थूक भी बनना बंद हो जाता है क्योंकि मुंह ही मुंह से सांस ले रहे होते हैं। फिर भी जैसे तैसे करके वो दिन और रात हमने निकाली। दूसरे दिन जब वो कॉटन हमारे अंदर डाला गया था, उसको निकाला तो उस टाइम भी थोड़ा सा दर्द होता है क्योंकि जब उसको निकालते हैं तो ऐसा लगता है कि यहाँ से निकाल रहे हैं, वो अंदर तक भेज देते हैं। उस टाइम तो सुन होता है इसलिए पता नहीं चलता, लेकिन जब निकालते हैं तब फील होता है। उसके बाद 2 से 3 दिन बाद में अपना जो लगता है टाँके वगैरह वो ठीक ठाक हो जाते हैं, उसमें इतना दर्द नहीं होता। और आज हो गई है 15 दिसंबर जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, और 7 दिसंबर को मेरा सर्जरी हुई थी, यानी कि तो लगभग 7 दिन मुझे हो चुके हैं। नाउ कुछ भी ज़्यादा फील नहीं हो रहा, केवल जब थोड़ा सा प्रेशर कुछ लगता है तो दर्द होता है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। अभी नाक वाक में भी ज़ोर से प्रेशर से साफ नहीं करता कि कहीं वो गड़बड़ ना हो जाए। बाकी नॉर्मल सर्जरी बिल्कुल, अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप करवाएं और घर वालों को भी इसलिए ज़रूर बताएं। मैंने नहीं बताया था, उसका कुछ अलग रीज़न था, आप ज़रूर बताएं। और कोई दिक्कत नहीं है, इतना बड़ा ऑपरेशन नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, डर नहीं लगाना क्योंकि ऑपरेशन के नाम से हम डर जाते हैं, सर्जरी के नाम से हम डर जाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। सो ये था मेरा overall experience of septoplasty. आपको कैसा लगा? और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, मतलब या तो आपने कहीं से सर्च किया होगा तो मेरा वीडियो आया होगा, या फिर आप मेरे सब्सक्राइबर होंगे, तो ये जस्ट मेरा एक experience है जिससे कि मेरा ये एक पार्ट ऑफ लाइफ में एक सर्जरी भी हुई, ये चीज़ रिकॉर्ड हो जाए, इसलिए मैं इसका वीडियो बना रहा हूँ और यहाँ पे अपलोड कर रहा हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, वो एक ब्लॉग हो सकता है, वो एक शायरी हो सकती है, या फिर ऐसा ही कोई एक अलग experience. तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।